हे गाइस, आ गया हूं और एक मजेदार वीडियो के साथ। आज हमारे पास है realme 12 plus। आज इस वीडियो में इस फोन का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स के बारे में बताऊंगा। ये वीडियो देखने के बाद बहुत आसानी से आपके फोन को इस्तेमाल कर पाओगे। इस फोन में कोई भी एप्लीकेशन को पासवर्ड के जरिए लॉक भी कर पाओगे। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर आना है, ऐप लॉक का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे आके आप लोगों को ऐप लॉक को इनेबल करना है। सबसे पहले सेटिंग के अंदर जाके आपको एक पासवर्ड सिलेक्ट कर लेना है। कुछ भी कैरेक्टर नेम यहाँ पे डाल दीजिए, रीसेट के टाइम में एक काम में आता है। उसके बाद जो सारे एप्लीकेशन को लॉक करना चाहते हो यहाँ से आप लोग इनेबल कर सकते हो। अभी देखिए इस एप्लीकेशन को मैं इनेबल किया हूँ। जब मैं इस एप्लीकेशन को ओपन करने जाऊंगा मुझसे पासवर्ड मांगेगा। कोई भी एप्लीकेशन को अगर हाइड करना चाहते हो वो भी इस फोन में पॉसिबल है। उसके लिए सेटिंग के अंदर आना है, सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर फिर से आना है, हाइड ऐप का ऑप्शन यहाँ पे दिखाई देगा। पासवर्ड फिर से आप लोगों को क्रिएट करके जो सारे एप्लीकेशन को हाइड करना चाहते हो उसको इनेबल कर देना, वो एप्लीकेशन हाइड हो जाएगा। अभी हिडन एप्लीकेशन के अंदर आके आप लोग वो सारे एप्लीकेशन को चेक कर पाओगे और यहाँ से ही आप लोग डिसेबल भी कर पाओगे हाइड एप्लीकेशन को। कोई भी इमेजेस, वीडियो या डॉक्यूमेंट्स को भी अगर हाइड करना चाहते हो वो भी इस फोन में पॉसिबल है। उसके लिए गैलरी के अंदर आना है, कोई भी पिक्चर के अंदर आ जाना है, थ्री डॉट के ऊपर टैप करके यहाँ पे सेट एज प्राइवेट के ऊपर टैप करना है। देखिए यहाँ पे सबसे पहले तो मूव हो जाएगा। अभी आप लोगों को कहाँ से चेक करना है, सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, यहाँ पे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर आना है। सबसे नीचे यहाँ पे प्राइवेट सेव का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे देखिए पासवर्ड डाल दीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे इमेज एंड वीडियो के अंदर आइए, जो इमेज मैंने हाइड किया था वो आपको यहाँ पे ही दिखाई देगा। इवन दोस्तों यहाँ से ऑडियो, डॉक्यूमेंट्स या अदर्स कोई भी फाइल को सेम तरीके से आप लोग हाइड कर पाओगे। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो, ऐप ड्रॉयर में जाने के बाद इस तरीके से गंदा सा इंटरफेस दिखाई देता है। सबसे पहले तो सर्च बार ओपन होके यहाँ पे कीबोर्ड खुल के आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे ऐप सजेशन ओपन हो जाता है। तो आप ना यहाँ पे मैनेज के ऊपर टैप करके ऐप ड्रॉयर सेटिंग के अंदर आ जाना और हर एक ऑप्शन को डिसेबल कर देना। अभी देखिए अगर मैं स्वाइप करूंगा तो क्लीन इंटरफेस आ चुका है, कोई भी ऐप सजेशन नहीं, कोई भी कीबोर्ड ओपन होके नहीं आया है। इस फोन में फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। कोई भी एप्लीकेशन आप यूज कर रहे हो, रिसेंट मेनू के अंदर आने के बाद थ्री डॉट के ऊपर टैप करके फ्लोटिंग विंडो के ऊपर टैप कर दीजिए। देखिए मिनी विंडो है, सिंगल टैप करने से फ्लोटिंग विंडो में ओपन हो जाएगा। यहाँ पे टैप करके कहीं भी आप लोग मूव करवा सकते हो और यहाँ से दोस्तों इसके साइज को आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे। इवन यहाँ पे क्रॉस में टैप करके क्लोज कर सकते हो और फुल स्क्रीन में कन्वर्ट करके फुल स्क्रीन कर सकते हो। देखिए एप्लीकेशन वगैरह पासवर्ड या फिंगरप्रिंट के मदद से लॉक कर देते हैं, लेकिन कई बार हम लोग बहुत सारे एप्लीकेशन को यूज करते हैं और अचानक होम स्क्रीन में टैप करके बाहर आ जाते हैं। रिसेंट मेनू में जाने के बाद एप्लीकेशन के अंदर कौन सा चीज हम लोग यूज कर रहे थे वो शो करता है। तो यहाँ पे थ्री डॉट के ऊपर टैप करके हाइड कंटेंट के ऊपर टैप कर दीजिए, देखिए हाइड हो जाएगा। और अगर आप लोग पासवर्ड वगैरह लगा कर रखे हो तो जब आप लोग टैप करोगे पासवर्ड मांगेगा, पासवर्ड दोगे तभी आप लोग देख पाओगे कि एप्लीकेशन के अंदर कौन सा चीज यूज कर रहे थे। इस फोन में एमोलेड डिस्प्ले है, उसके वजह से ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन भी इस फोन में दिया गया है। उसके लिए वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर आना है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के अंदर आ जाना है, इसको इनेबल कर देना है। देखिए यहाँ पे तरह तरीके का यहाँ पे देखिए आइकन वगैरह दिया है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के लिए, आप खुद कस्टमाइज भी कर सकते हो। इवन मोर डिस्प्ले सेटिंग के अंदर आके अगर आप लोग नोटिफिकेशन शो करवाना चाहते हो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में तो इसको भी इनेबल कर सकते हो। नोटिफिकेशन ड्रॉयर में ये जो आइकन का स्टाइल है ना, इसको भी आप लोग बहुत आसानी से चेंज कर पाओगे। देखिए यहाँ पे राउंड शेप है, मैं चाहता हूँ कुछ अलग सा स्टाइल हो, उसके लिए वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर फिर से आना है। यहाँ पे आप लोगों को क्विक सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है। देखिए यहाँ पे राउंड है, मैं ना कुछ अलग सा कर देता हूँ। अभी देखिए यहाँ पे चेंज हो चुका है राउंड के जगह में। तो इस तरीके से आप लोग चेंज भी कर पाओगे। एप्लीकेशन का आइकन जो है वो भी राउंड है, इसको भी आप लोग चेंज कर पाओगे। सेटिंग के अंदर फिर से वॉलपेपर स्टाइल के अंदर आइकन के अंदर आना है। देखिए यहाँ पे राउंड है ना, मैं स्क्वायर करके अप्लाई कर देता हूँ। कुछ ही टाइम में देखिए यहाँ पे स्क्वायर हो चुका है, जो राउंड शेप था वो यहाँ पे स्क्वायर होके आ चुका है। इतना ही नहीं, नोटिफिकेशन ड्रॉयर में ये जो ब्लू कलर का आप लोगों को आइकन वगैरह दिखाई दे रहा है ना, इसको भी आप लोग चेंज कर पाओगे। उसके लिए फिर से वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर कलर के अंदर आ जाना है। इनमें से कोई भी कलर को सिलेक्ट कर लीजिए। देखिए कलर चेंज हो चुका है। इस फोन में इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर है, फिंगरप्रिंट का जो एनिमेशन है ना उसको भी आप लोग चेंज कर पाओगे। उसके लिए फिर से वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर फिंगरप्रिंट एनिमेशन के अंदर यहाँ पे देखिए तरह तरीके का एनिमेशन दिया गया है, इनमें से कोई भी एनिमेशन को आप लोग सिलेक्ट कर पाओगे। इतना ही नहीं, जब भी लॉक स्क्रीन में कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आता है ना, डिस्प्ले में अलग सा लाइट भी स्लो करवा सकते हो। उसके लिए सेटिंग के अंदर यहाँ पे वॉलपेपर स्टाइल के अंदर एज लाइटिंग के अंदर आ जाना और यहाँ पे देखिए साइड से कुछ इस तरीके से लाइट ब्लिंक करेगा जब भी कोई भी नोटिफिकेशन वगैरह आएगा। इस फोन में 24 आवर्स के अंदर जो सारे नोटिफिकेशन आता है हर एक नोटिफिकेशन को यहाँ पे ही चेक कर पाओगे। लेकिन कई बार हम लोग बहुत सारे नोटिफिकेशन आने के लिए क्लियर ऑल कर देते हैं, बाद में पता चलता है बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आया था जो हमने गायब कर दिए। तो उसको चेक करने के लिए सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन के अंदर यहाँ पे मोर सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन हिस्ट्री का ऑप्शन दिखाई देगा, इस ऑप्शन को इनेबल कर दीजिए। व्हाट्सएप का डिलीटेड मैसेज भी आप लोग यहाँ पे ही चेक कर पाओगे। इस फोन के लॉक स्क्रीन में हर एक नोटिफिकेशन शो करता है, प्राइवेसी के लिए बहुत बड़ा इशू है। इसके सॉल्यूशन के लिए सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन के अंदर लॉक स्क्रीन के अंदर आना है और लॉक स्क्रीन नोटिफिकेशन के अंदर आके don't show lock screen notification कर दीजिए। लॉक स्क्रीन में कोई भी नोटिफिकेशन कभी भी शो नहीं करेगा। इस फोन में हाई रिफ्रेश रेट मिलता है, लेकिन बाय डिफॉल्ट वो ऑटो में रहता है। उसको 120 हर्ट्ज में इनेबल करने के लिए डिस्प्ले सेटिंग के अंदर आना है और यहाँ पे आप लोगों को स्क्रीन रिफ्रेश रेट दिखाई देगा, ऑटो रहता है, आप लोगों को यहाँ पे हाई को सिलेक्ट करना है। जब आप लोग न्यू फोन खरीदते हो ना, ऊपर में इंटरनेट स्पीड मीटर शो नहीं करता है, उसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर नोटिफिकेशन स्टेटस बार के अंदर यहाँ पे स्टेटस बार का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे रियल टाइम नेटवर्क स्पीड को इनेबल कर देना है, ऊपर में इंटरनेट स्पीड मीटर शो करने लगेगा। होम स्क्रीन में साइड से स्वाइप करोगे एक स्मार्ट साइड बार खुल के आता है, यहाँ पे बहुत सारे शॉर्टकट मिल जाएगा और बहुत सारे एप्लीकेशन भी मिल जाएगा। एडिट के ऊपर टैप करके बहुत सारे शॉर्टकट को ऐड कर पाओगे, बहुत सारे एप्लीकेशन को भी आप लोग ऐड कर पाओगे और यहाँ से ही तुरंत ही आप लोग कोई भी एप्लीकेशन में स्विच कर सकते हो। बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स बंद रहता है, इसको इनेबल करने के लिए सेटिंग के अंदर स्पेशल फीचर्स के अंदर यहाँ पे स्मार्ट साइड बार का ऑप्शन दिखाई देगा, इस ऑप्शन को इनेबल कर देना।
होम स्क्रीन में डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है बंद हो जाता है, फिर से डबल टैप करोगे स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाता है। देखिए बाय डिफॉल्ट ये फीचर्स बंद ही रहता है। इसको इनेबल करने के लिए होम स्क्रीन में दो फिंगर से पिंच कीजिए, यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ पे डबल टैप टू लॉक और थोड़ा ही नीचे यहाँ पे डबल टैप टू वाइक और टर्न ऑफ स्क्रीन, ये दो फीचर्स को इनेबल कर देना है। इस फोन में स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर आप लोगों को आ जाना है, एडिशनल सेटिंग के अंदर मोशन एंड जेस्चर्स के अंदर स्क्रीन ऑफ जेस्चर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, ये बंद रहता है, इसको इनेबल कर दीजिएगा। देखिए लॉक स्क्रीन में ओ लिखोगे तो कैमरा ओपन हो जाएगा, वी लिखोगे तो फ्लैश लाइट ओपन हो जाएगा। इवन नीचे बहुत सारे ऑप्शन है, इसको भी आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे। जैसे कि मैं यहाँ पे एम को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे लॉन्च असिस्टेंट है, मैं ओपन कोई भी ऐप कर लेता हूँ, जैसे कि मैप कर लेता हूँ। देखिए अभी मैं लॉक स्क्रीन में ना एम ड्रॉ करूंगा, थोड़े ही देर में मुझे पासवर्ड देने के बाद ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखिए मैप ओपन हो चुका है। तो इस तरीके से आप लोग ये सारे शॉर्टकट को भी इस्तेमाल कर सकते हो। थ्री फिंगर से आप लोग स्क्रीनशॉट ले पाओगे इस फोन में और नीचे स्क्रॉल के ऊपर टैप करके लॉन्ग स्क्रीनशॉट ले पाओगे, जितना तक चाहिए डन कर देना, लॉन्ग स्क्रीनशॉट हो जाएगा। मोशन एंड जेस्चर्स के अंदर रेज टू वाइक का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। मान लो फोन ऐसा पड़ा है, अगर उठाते हो ऑटोमेटिकली स्क्रीन का जो लाइट है वाइक अप हो जाएगा। Left to ear to answer call, basically कोई भी इनकमिंग कॉल आ रहा है फोन को कान के पास लेकर आ जाइए, ऑटोमेटिकली कॉल रिसीव हो जाएगा। Flip to mute incoming call, इसको इनेबल करोगे कोई भी इनकमिंग कॉल आ रहा है फोन को पलट दीजिए, ऑटोमेटिकली कॉल म्यूट हो जाएगा। एडिशनल सेटिंग के अंदर बहुत सारे अमेजिंग फीचर्स मिलता है। वन हैंड मोड, अगर आप एक हाथों से फोन को ज्यादा इस्तेमाल करते हो वन हैंड मोड आपको बहुत मदद करेगा। इवन असिस्टिव बल्ब का भी एक ऑप्शन देखने को मिलता है, इसको इनेबल करोगे एक बल्ब खुल के आएगा। यहाँ पे टैप करने से बैक होता है, डबल टैप करने से यहाँ पे देखिए मेनू खुल के आ जाता है और टैप करके होल्ड करके रखोगे तो होम स्क्रीन में आ जाओगे। बेसिकली ये जो ऑप्शन है इसको आप लोग चेंज भी कर पाओगे। असिस्टिव बल्ब के अंदर आके यहाँ पे टैप मेनू कर दीजिए, टैप करने से दोस्तों बहुत सारे ऑप्शन खुल के आएगा, ना कि दोस्तों बैक वगैरह होगा। इस फोन में स्क्रीन रिकॉर्डिंग का ऑप्शन भी देखने को मिलता है। स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर जाओगे दोस्तों, स्क्रीन रिकॉर्डिंग के अंदर यहाँ पे देखिए जो क्वालिटी है उसको आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे, फुल एचडी में आप लोग रिकॉर्ड कर पाओगे। इवन दोस्तों फ्रेम रेट को भी आप लोग कस्टमाइज कर पाओगे थर्टी एफपीएस तक। और यहाँ पे फ्रंट कैमरा को भी इनेबल कर सकते हो और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के टाइम में जहां जहां पे टच कर रहे हो वो अगर शो करवाना चाहते हो इसको भी इनेबल कर सकते हो। किसी भी एप्लीकेशन के ऊपर आप लोग टाइमर भी लगा सकते हो। मान लीजिए बीजीएमआई जैसा एप्लीकेशन बहुत सारे लोग एडिक्ट हो चुका है, इसके लिए आप टाइमर भी लगा सकते हो। उसके लिए सेटिंग के अंदर आप लोगों को आना है, यहाँ पे डिजिटल वेलबींग के अंदर आ जाना है और यहाँ पे डैशबोर्ड का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ पे देखिए जो सारे एप्लीकेशन के ऊपर टाइमर लगाना चाहते हो उसको सिलेक्ट कर लीजिए और ऐप टाइमर में आके कोई भी टाइम सिलेक्ट कर लीजिए। जो टाइम आप सिलेक्ट करोगे दिन में उतना ही टाइम तक उस एप्लीकेशन को यूज कर पाओगे, उससे ज्यादा अगर यूज करने जाओगे एप्लीकेशन ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा, जब तक आप लोग यहाँ पे आके ऐप टाइमर को डिलीट नहीं करते हो। ये था दोस्तों realme 12 plus का टॉप 50 प्लस अमेजिंग फीचर्स। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए। कैमरा के अंदर भी बहुत सारे फीचर्स मिलता है, लेकिन वीडियो बहुत लंबा हो चुका है तो कैमरा के ऊपर मैं डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा, कार्ड में लिंक डाल दूंगा, वो वीडियो जरूर देख लेना। मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में।